Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep, और हम लोग पढ़ रहे हैं python प्रोग्रामिंग। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमने ये पढ़ लिया कि व्हाट इज़ सेट और सेट के क्या क्या मेथड है, वो हमने सब कुछ देख लिया, ठीक है। और बहुत ही बारीकी से देखा कि भैया कहीं कहीं गलती ना हो जाए, एक एक चीज़ आप लोग देख लो बारीकी से, एक बार पढ़िए और उसको ख़त्म करते हैं अच्छे से। यहाँ पर जो अब मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वो तो अभी तो आपको पहले बताया था मेथड, अब वही सिमिलर काम हम लोग करते हैं ऑपरेटर के थ्रू। जैसे कि चलिए देखिए, आपको याद है कि मैंने लेस देन ग्रेटर देन वो जो किया था कि सबसेट वाला, इस सबसेट वगैरह है ना, तो वो आप लोग लेस देन ग्रेटर देन से भी बना सकते हैं। और इंटरसेक्शन वाला जो काम है वो आप एंड से बना सकते हो, डिफरेंस वाला जो काम है वो आप माइनस से बना सकते हो। तो आप कहते हैं ठीक है सर, अगर मैं इंटरसेक्शन मेथड ना लगा कर माइनस लगाऊं तो क्या दोनों में कोई फ़र्क है क्या? मोस्ट स्टूडेंट को लगता है कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ा फ़र्क है। वो जो फ़र्क है वो आपके दो चीज़ों से आता है। क्या आता है फ़र्क वो अच्छे से आप देखिएगा और समझिएगा। पहली चीज़ तो ये कि भाई जहाँ भी आपके पास में मेथड है और उसके इक्विवेलेंट आपको कोई ऑपरेटर मिल रहा है, क्या मिल रहा है? ऑपरेटर मिल रहा है। तो जाहिर सी बात है कि ये दो चीज़ इसलिए बना के दी है ताकि दोनों का यूज़ अलग-अलग वे से किया जा सके। तो अगर आपको ज़्यादा कंट्रोल चाहिए अपने ऑपरेशन के ऊपर तो आप ऑपरेटर के बजाय मेथड को यूज़ करें, तो ये आपको मोर फंक्शनलिटी आपको देता है, मोर फंक्शनलिटी आपको देगा। ये आपको लेस फंक्शनलिटी देता है, तो L E S S less functionality. आप कहेंगे ठीक है सर, फंक्शनलिटी समझ में आ गई कि ये कम दे रहा है ज़्यादा दे रहा है, लेकिन फंक्शनलिटी है क्या? प्रूफ करूं मैं? चलिए तो प्रूफ करते हैं इस चीज़ को, और पहले चलते हैं हम अपने प्रोग्राम पर, और प्रोग्राम को कहते हैं भाई मेरे पास दो सेट है, सेट वन, और रही बात इस सेट को मैं यहाँ पर बनाता हूँ, सपोज करोगे वन टू थ्री फोर, और वहीं मैं बनाता हूँ सेट टू को, एस टू नाम का एक और सेट बनाया मैंने, एस टू, और यहाँ पर मैं कुछ एलिमेंट कॉमन रखना चाहूँगा जैसे कि थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब इनका निकालना है इंटरसेक्शन, ठीक है। और ये दो सेट हो गए, और मैं एक टप्पल भी ले लूँ, एक टप्पल और ले लेता हूँ, और टप्पल की वैल्यू भी मैंने क्या कर दी है, टप्पल की वैल्यू भी मैंने क्या कर दी है, थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है। और एक लिस्ट भी ले लूँ, लिस्ट लिस्ट कैसे बनाते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट से बनाते हैं। यहाँ पर भी इसकी वैल्यू मैं ले लेता हूँ थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है। तो हमारे पास दो सेट है, एक टप्पल है और एक लिस्ट है, करेक्ट है। चलते हैं, अब मैं आपको सिखाता हूँ कि व्हाट इज़ इंटरसेक्शन. इंटरसेक्शन का मतलब ये होता है कि भाई दो हमारे पास सेट है, तो जब आप इनका इंटरसेक्शन निकालेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, इनके बीच का जो कॉमन एलिमेंट है वो आ जाएंगे। तो आप कहेंगे सर मैं ऐसे निकालता हूँ, आप कहेंगे सर मैं यहाँ पर प्रिंट करता हूँ, सपोज करो आपने यहाँ पर लिखा है आर वन और आपने यहाँ लिख दिया S one and S two, क्या लिख दिया, S one and S two, और फिर आप इसको प्रिंट कर रहे हैं आर को।
ठीक है, आर वन को प्रिंट कर रहा है। तो ये काम जो इंटरसेक्शन वाला काम है ये मैंने किससे कराया, ऑपरेटर। तो इसको हम लोग नाम देंगे इंटरसेक्शन ऑपरेटर। तो मैं आगे कमेंट लिख देता हूँ, इसको बोलते हैं इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन ऑपरेटर। अब जो स्टूडेंट को डाउट होता है कि सर ये काम हम लोग मेथड से भी करा सकते हैं, जैसे कि मैं आर टू से करवा रहा हूँ, तो एस वन डॉट इंटरसेक्शन, तो यहाँ मैं यहाँ पे लिखना पड़ेगा इंटरसेक्शन और यहाँ लिख दिया एस टू। ठीक है, तो यहाँ पर फिर हम लोग इस आर टू को प्रिंट कर देते हैं। तो दोस्तों कुछ काम आपके ऑपरेटर से भी इजी पड़ते हैं, कभी मेथड से भी इजी पड़ते हैं, लेकिन मेथड आपको हमेशा ज़्यादा फंक्शनैलिटी देने वाला है। चलिए कैसे, और यहाँ पर मैं आगे लिख दूंगा इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन, ठीक है, मेथड। तो आप कहेंगे सर क्या फ़र्क पड़ता है, क्या आर वन आर टू में कोई डिफरेंस आएगा? चलिए देख लेते हैं। ये ना मैं इसका नीचे लिख देता हूँ, मैं इसको क्या करता हूँ ऊपर लिख देता हूँ। तो इसको मैं यहाँ से कट मारता हूँ और यहाँ पर इसको ऊपर लिख देता हूँ उसके सामने। ओके, चलिए इसको चला के देखते हैं। तो जब इसको चलाएंगे दोस्तों तो आपको आंसर दोनों का सेम मिल रहा है। क्या मिल रहा है दोस्तों? दोनों का सेम मिल रहा है। ओके, तो आपने यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि सर यहाँ पर है वन टू थ्री फोर और इसमें है थ्री फोर फाइव सिक्स। तो इंटरसेक्शन में केवल थ्री और फोर कॉमन आ रहा है, तो वो आपको थ्री फोर दे रहा है। तो आप चाहे तो इस एंड ऑपरेटर का यूज़ कीजिए, ठीक है, जिसको इंटरसेक्शन ऑपरेटर भी कहते हैं, या फिर आप इंटरसेक्शन मेथड का भी यूज़ कीजिए, दोनों से आंसर सेम आ रहा है, कहीं दिक्कत नहीं। फिर आप कहेंगे कि सर आपने अभी क्यों बोला ये कि ये ज़्यादा ज़्यादा फंक्शनलिटी देता है? यस, मैं इसलिए बोल रहा हूँ ये ज़्यादा फंक्शनलिटी देता है क्योंकि यहाँ पर एंड को दोनों तरफ क्या चाहिए, दोनों तरफ सेट चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पर जैसे ही जैसे ही टी लिखता हूँ, ठीक है, आप ध्यान से देखिएगा, जैसे टी लिखता हूँ तो एंड मुझे दे देगा एरर। क्या दे देगा एंड, क्या दे देगा एरर। और एंड कह रहा है कि भैया एक तरफ तो आपने सेट दिया एस वन और दूसरी तरफ टप्पल क्यों दे दिया भैया, मैं टप्पल के साथ काम ही नहीं कर सकता। तो एंड बहुत ही लिमिटेड काम करता है और एंड कहता है कि दोनों तरफ सेट है तो मैं एंड काम करूंगा, ठीक है, बट मेथड में ये नहीं होगा। तो इसको मैं कुछ टाइम के लिए सही कर देता हूँ ताकि नीचे वाला चले तो सही। हाँ, मेथड की मैं बात कर रहा हूँ तो मेथड कहता है कि भैया मुझे तो कोई भी कुछ भी पकड़ा दो आप, चाहे तो मुझे टप्पल पकड़ाओ यहाँ पर, चाहे मुझे लिस्ट पकड़ाओ, मैं सबके साथ में इंटरसेक्शन करने को तैयार हूँ। तो टप्पल के साथ भी कर रहे हैं, आपको आंसर सेम मिल रहा है। क्यों मिलेगा दोस्तों इस बार? क्योंकि वही मैंने सेम वैल्यू ली है, जो एस टू में वो टप्पल में लिए, तो आंसर आपको सेम मिलेगा, ठीक है, वो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर केवल दोनों तरफ सेट होना जरूरी है, जबकि यहाँ पर एक तरफ सेट होना जरूरी नहीं है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं आपको कहना चाह रहा हूँ कि भाई मेथड आपको ज़्यादा फंक्शनलिटी देता है, तो अगर आपको दो सेट ही करने थे तो आप एंड से भी काम करो, इंटरसेक्शन से काम करो, दोनों एग्जैक्टली सेम काम करते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक सेट है और एक सेट के अलावा कुछ और आइटम आ गया, जैसे टप्पल आ गया, लिस्ट आ गया, तो उस केस में आपको मेथड ही अप्लाई करना पड़ेगा, एंड काम नहीं करेगा। तो आप कहेंगे सर ठीक है सर, तो ये समझ में आ गया कि मेथड में ज़्यादा फंक्शनलिटी मिल रही है, है ना भाई। चले और यहाँ पर देखें, यहाँ पर एक चीज़ मैं और दिखाना चाहूँगा कि मैं यहाँ पर लिस्ट भी ले लूँ तो भी काम करेगा ये। तो यहाँ पर लिस्ट ले लेते हैं और उसका काम करते हैं हम लोग।
तो आपको लिस्ट करेंगे तो भी, भी काम हो रहा है, लेकिन इसको तो ना तो लिस्ट चाहिए यहाँ पर और ना ही इसको टपल चाहिए, इसको तो दोनों के दोनों क्या चाहिए, सेट। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि ये जो सेट है, ठीक है, तो ये एक सेट है, एक लिस्ट है, इसका काम क्यों नहीं बन रहा, लेकिन ये काम संभाल लेता है। तो जाहिर सी बात है कि आप अगर सोच रहे होंगे कि सर मेथड और ऑपरेटर में से अच्छा कौन, तो ये हमारा विनर है। क्या ये हमारा विनर है, और ये ज़्यादा फंक्शनलिटी देता नहीं, तो ये सिर्फ लिमिटेड जगह पर इसको काम में ले सकते हैं। और जहाँ तक मेरी माने आप, तो आप ऑपरेटर को काम में ना लें, ठीक है, आप मेथड को काम में लें, इसकी हैबिट डालें, ज़्यादा फायदेमंद आपके लिए। तो मैं ऑपरेटर आपको इसलिए बता रहा हूँ कि दोस्तों कहीं एग्जाम में कोई क्वेश्चन आ जाए, किसी तरह से आपके पास में ये लिखा हुआ आ जाए, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल काम करते हैं, बट आपको याद होना चाहिए कौन काम कैसे करता है, ठीक है। तो ऑपरेटर हमने इन ऑपरेटर देख लिया कि इन ऑपरेटर कैसे काम करता है, है ना, नॉट इन इसका जस्ट रिवर्स काम करता है। इक्वल टू अगर आपको करना है तो एस वन इक्वल टू ये आप लिख सकते हो। नॉट इक्वल टू करना है कि भाई दो सेट बराबर है या नहीं है, तो आप इसके लिए ये चेक कर सकते हो नॉट इक्वल टू वाला। लेस देन का मतलब होता है सबसेट, इसका मतलब है S one is a subset of S two, तो ये आपको ट्रू फॉल्स आंसर देने वाला है। एस वन और लेस करेंगे तो ये कहेगा भाई प्रॉपर सबसेट है, ठीक है, भाई प्रॉपर सबसेट वो होता है जिसमें पूरे के पूरे एलिमेंट ही रहे। ये आपका सुपर सेट है, ये प्रॉपर सुपर सेट हो जाएगा। ये और जो है ये वाला, ठीक है, जो खड़ी डंडी होती है उसको हम लोग कहते हैं यूनियन, तो यहाँ पर ये यूनियन कर रहा है। ऑपरेशन वही हो रहा है सारे, जो मैंने आपको यूनियन में सिखाए थे, जो मैंने आपको इंटरसेक्शन में सिखाए थे, है ना। और ये आपका डिफरेंस, ये क्या है, ये आपका डिफरेंस है। तो यहाँ आप डिफरेंस कैलकुलेट कर रहे हो और यहाँ क्या कर रहे हैं आप, आप लोग यहाँ पर सिमेट्रिक डिफरेंस ले रहे हो, ठीक है भाई। तो अब कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है, चाहे तो आप ऑपरेटर यूज़ करें चाहे आप मेथड यूज़ करें, दोनों की वर्किंग मैंने आपको बता दी है कि इनकी वर्किंग करने की जरूरत नहीं, वैसे भी हम लोग ये कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग कई बार ऐसा आपको एडवांटेज मिलता है दोस्तों, जैसे कि यहाँ ऐसा नहीं कि बहुत बेकार है, यहाँ आपको जैसे कि इक्वलिटी मिल जाती है, मतलब आप सेट के साथ में इक्वल लगाना है तो इक्वल कोई फंक्शन है नहीं हमारे पास, तो यहाँ पर आपको इक्वल टू वाला साइन ही काम में लेना पड़ेगा या फिर नॉट इक्वल टू वाला। इसका कोई हमने बनाया नहीं था, मेथड कोई है नहीं हमारे पास, तो ऐसा नहीं है कि ये बहुत बेकार है। हाँ, जो कॉमन ऑपरेशन है वो आप मेथड से करें, और कुछ ऑपरेशन जो कॉमन नहीं है जैसे प्रॉपर सेट का या प्रॉपर सब सेट का, सुपर सेट का, वो हमारे पास नहीं था, तो वो हमने यहाँ से ऑपरेटर से यूज़ में लेना है। ओके दोस्तों, तो ये यहाँ पर कुछ ऐसे भी मेथड होंगे दोस्तों जिनके बिहाफ पर जैसे सिमेट्रिक डिफरेंस अपडेट, वो आपको यहाँ हो सकता ना मिले, ठीक है, और डिफरेंस अपडेट वो भी आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि सारे मेथड का हमने ऑपरेटर बना रखे हैं या सारे ऑपरेटर का हमने मेथड बना रखे हैं, बहुत बार मेथड भी काम में लेते हैं, ऑपरेटर भी काम में लेते हैं। तो इक्वालिटी ऑपरेटर आई थिंक, क्योंकि इसका कोई मेथड था नहीं तो इसको मैं समझा दूँ, ठीक है, तो इसको हम लोग समझा के आपको दिखा भी देते हैं। जैसे कि आपने लिखा क्या S one equal to equal to S two, क्या एस वन एस टू बराबर है, तो ये कहेगा भाई नो। तो इसके आगे से कमेंट हटा देता हूँ मैं पहले तो।
इसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं है और यहाँ पर इंटरसेक्शन की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो इसको हम लोग चला के देखते हैं तो आपको ये दे देगा ट्रू फॉल्स का आंसर। तो आंसर फॉल्स है, इसका मतलब एस वन एस टू एक दूसरे के बराबर नहीं है। तो आई होप यहाँ पर हम लोग जो ऑपरेटर के साथ काम करेंगे तो जाहिर सी बात है। अब मैं यहाँ पर काम करूँगा टी के साथ, तो टी के साथ में ये देखता है कि भाई ये दोनों एस वन एस टू दोनों बराबर है या नहीं है, तो कुछ ऑपरेटर के अंदर भी हमें ये फंक्शनैलिटी मिल जाती है। ठीक है, तो चलिए फटाक से इन ऑपरेटर को समझते हैं। और आपको आई थिंक ये तो क्लियर हो गया कि भाई मेथड और ऑपरेटर अगर दोनों सेम काम कर रहे हैं तो उस केस में मेथड आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस देता है। चलिए अब फटाक से इस ऑपरेटर को करते हैं। तो पहला ऑपरेटर है की ऑपरेटर, मतलब in operator, sorry in operator. इनका मतलब क्या है? इन ऑपरेटर आपको, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ, मैं ये चेक करना चाहता हूँ, ऑपरेटर आपको हमेशा दोस्तों रिजल्ट देते हैं और रिजल्ट आप यहाँ पर लिख सकते हैं आर के फॉर्म में, और मैं इसको आर लिख देता हूँ। और आप यहाँ पर चाहते हो, जैसे आपने यहाँ से इसको हम लोग हटा देते हैं टी और एल को, इसके हमें जरूरत नहीं है। अब मैंने लिखा क्या फाइव इन एस वन, क्या फाइव एस वन में है? आप बोलेंगे सर नो, नो, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी फॉल्स, तो ये आपको दे देगा फॉल्स। ठीक है, और वही हम अगर मैं बात करता हूँ टू की, टू इन एस वन, आप कहेंगे यस सर टू है, तो आपको ट्रू मिल जाएगा। आप समझ गए, ये सिर्फ मैं चेक करता कि इसमें ये वाला पर्टिकुलर आइटम, ठीक है, ये वाला पर्टिकुलर आइटम इस पर्टिकुलर सेट में है या नहीं है। चलिए, और ए, एक अगला एक और होता है इससे मिलता जुलता, वो होता है नॉट इन। अब दोस्तों नॉट इन जस्ट इसका रिवर्स है, जैसे मैं कहता हूँ दो जो है वो not in S one, S one में नहीं है, आपको सर ये तो गलत है, है भाई, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा आंसर फॉल्स। ठीक है, और वही आप कहता हो कि भाई पाँच जो है वो हमारे सेट में नहीं है, सही बात है, नहीं है, ट्रू है, तो ये ट्रू आ जाएगा। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि दोनों ऑपरेटर कैसे काम करते हैं ना भाई। चलिए अब इक्वलिटी ऑपरेटर पर आते हैं, इक्विवेलेंट पर। इक्विवेलेंट वाला आपको आई थिंक पता ही होगा, जैसे मैंने अभी आपको बता ही दिया था कि भाई एस वन है, एस वन और एस टू क्या ये दोनों बराबर है? आप कहेंगे सर दोनों बराबर नहीं है, आंसर आ जाएगा फॉल्स। और वही आप कहेंगे सर एस वन और not equal to S two, yes ये तो सही भाई, एस वन एस टू के बराबर नहीं है, ट्रू आएगा आंसर, तो आप यहाँ पर ट्रू कर सकते हैं। ये जो ऑपरेटर पढ़ाया था ना वही ऑपरेटर है, ज़्यादा खास नहीं है यहाँ पर। फिर हम लोग ले लेते हैं लेस देन ग्रेटर देन वाले। ठीक है, तो मैं ये कहता हूँ क्या एस वन जो है वो सबसेट है एस टू का? तो आप कहोगे सर ये तो फॉल्स है भाई, नहीं है सबसेट। इस तरह से आप इसका सुपर सेट भी चेक कर सकते हो, सुपर सेट है या नहीं है, तो आपको ये भी बता देगा। वहीं आप लोग इसका डिफरेंस भी सेट कर सकते हो, कैसे S one minus S two करूंगा तो आई थिंक वन टू आपको मिल जाएगा आंसर। क्या मिल जाएगा? वन टू। क्यों मिल जाएगा? क्योंकि एस वन में से ये चार आइटम थे और उसमें से आपने क्या माइनस कर दिया एस टू, बोले तो तीनों चार यहाँ पर भी थे, यहाँ पर भी थे, तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक इनको हटा देगा। ठीक है, तो पीछे क्या बचेगा? वन टू बच जाएगा, तो वन टू आ जाएगा। और वहीं आप S two minus S one करेंगे तो ये हो जाएगा।
तो बहुत ही ईजी है ये, तो हम लोग बहुत कर चुके हैं, डिफरेंस कर चुके हैं, ये कर चुके हैं। चलिए एक लास्ट ऑपरेटर ये भी बता देता हूँ, ये काफ़ी रेयर काम आता है लेकिन फिर भी कर लीजिए, कैप वाला ऑपरेटर। तो ये आपको क्या देता है, आप ध्यान से देखेंगे ये आपको दे रहा है कि भाई वन टू दे रहा है और फाइव सिक्स दे रहा है। इसका मतलब ये आपको दे रहा है सिमेट्रिकल या फिर अपना जो होता है ना इंटरसेक्शन वाला, आ, उसको क्या नाम दिया था अपन ने, तो ये आपको दे जाता है सिमेट्रिक डिफरेंस, ठीक है। इसका मतलब जो कॉमन एलिमेंट है उसको हम हटा देते हैं, बाकी जो ए में बच गए हैं जो बी में बच गए वो हम लोग आंसर दे देते हैं। तो ये आपको आंसर कुछ इस तरह से दे रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे सारे ऑपरेटर। तो दोस्तों ये तो ऑपरेटर आपको तभी काम में लेना है जब आपको पता हो कि भाई दोनों तरफ हमारे पास में क्या हो, सेट पर ही काम करना है, केवल एक तरफ सेट है दूसरी तरफ सेट है, तो आप इसका यूज़ कीजिएगा। और कुछ फंक्शनलिटी आपको यहाँ से मिल जाती है स्पेशल, जैसे इक्वलिटी वाली आपको यहाँ पर मिल जाती है, इन ऑपरेटर वाली आपको यहाँ मिल जाती है, इसके लिए कोई मेथड नहीं है, ठीक है। बाकी ऑलमोस्ट सबके लिए हमारे पास मेथड है, तो आप मेथड को यूज़ कीजिएगा। और जिसके लिए मेथड नहीं है तो वो आप लोग इक्वलिटी से या फिर नॉट इन या जो मेंबरशिप ऑपरेटर होते हैं उनका यूज़ कर लीजिए। तो जिसके लिए आपको ये मिल जाए दोस्तों, जिसके लिए मेथड भी है ऑपरेटर भी है, तो उस केस में मेथड ज़्यादा प्रायोरिटी पर मैं देता हूँ भाई, ये तो मेरा मानना है, ठीक है। तो आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा जो सेट है जो कि अनऑर्डर था, अनइंडेक्स था, इटरेटर था, ठीक है, तो ये हमने प्रॉपरली सीख लिया कि सेट क्या करता है, क्या इसकी एप्लीकेशंस है, क्या इसके मेथड्स होते हैं, किस तरह से इसके ऊपर ऑपरेटर काम करते हैं, क्या डिफरेंस हो जाता है ऑपरेटर और मेथड के अंदर। तो हमने आई थिंक मैंने पूरा का पूरा कंप्लीट ले लिया है, कहीं कुछ छोड़ा भी नहीं है। एक एक ऑपरेटर आपको आई थिंक ऑपरेशन जो होते हैं वो मैंने आपको डिटेल में बताए हैं कि किस तरह से हमें इसको काम करना होता है, किस तरह से देखना होता है। तो दोस्तों यहाँ तक हमने अपना सेट ख़त्म कर लिया है और सेट के आगे का जो टॉपिक है वो भी सेट का भाई है, जिसको हम लोग कहते हैं फ्रोजन सेट। अभी क्या है फ्रोजन सेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और पढ़ते हैं फ्रोजन सेट के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू।